हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई भी आपकी बेहतर ढंग से चल रही होगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter ten के दोस्तों जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे। तो आइए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए जो दोस्तों पहला क्वेश्चन है वो है खाद्य एवं जैव उर्वरक में अंतर। तो देखिए खाद्य एवं जैव उर्वरक में जो अंतर है दोस्तों ये पेपर में आपसे पूछा जा सकता है। और चूंकि दोस्तों चैप्टर एट और टेन मिलाकर के आपका यूनिट थर्ड बने हैं, तो चैप्टर दोस्तों चैप्टर यहाँ पे जो एट और टेन है इनसे आपके केवल तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दो या तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इनको आपको दो या तीन नंबर के हिसाब से पढ़ने हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है खाद्य एवं जैव उर्वरक में अंतर। दूसरा है दोस्तों यहाँ पे मुख्य रूप से कि जीवाणुओं के विभिन्न क्षेत्रों में उपयोगों को लिखिए, यानी कई सारे क्षेत्रों में जो बैक्टीरिया या जीवाणुओं के उपयोग हैं, आपको बैक्टीरिया या जीवाणुओं के उपयोग बताने हैं कि किस किस क्षेत्रों में या किस किस फील्ड में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि विभिन्न क्षेत्रों में कवकों की, की उपयोगिता बताइए। तो देखिए कवकों की या फंगाई की उपयोगिता या इंपॉर्टेंस भी पेपर में कभी-कभी पूछी जाती है, तो यह क्वेश्चन भी आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है जैविक या इसको हम क्या कह सकते हैं बायोलॉजिकल। तो जैविक ऑक्सीजन मांग किसे कहते हैं, या इसको हम शॉर्टकट में बोलें तो बीओडी यानी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है, ये आपको समझाना है। तो जैविक ऑक्सीजन मांग या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है ये पेपर में पूछा जाता है, इसलिए आप इसको अच्छे से तैयार कीजिए। अगला क्वेश्चन है कि जैव उर्वरक जो होते हैं ये किस प्रकार मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं। तो देखिए जैव उर्वरक जो होते हैं मुख्य रूप से, तो हमने ये सारे के सारे क्वेश्चन भी हमने प्लेलिस्ट में अपलोड कर दिए हैं। आपने यदि नहीं देखा है तो चैनल पे जाकर के प्लेलिस्ट में जाकर के आप सर्च करेंगे टॉपिक, तो वहां पे आपको सब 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 के सब वीडियो जो है वहां पे आपको मिल जाएंगे और आप प्लेलिस्ट में जाकर के क्रमशः इन क्वेश्चनों के आंसर भी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए जैव उर्वरक किस प्रकार से मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं, ये क्वेश्चन भी पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि बायोगैस का नामांकित चित्र बनाना है तथा साथ ही साथ इसका वर्णन करना, यानी बायोलॉजी का चित्र सहित यानी सचित्र वर्णन करना है। ये क्वेश्चन भी पेपर में आपसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि जैव पीड़कनाशी क्या होते हैं तथा जैव शाकनाशी एवं जैव कीटनाशी को भी समझाना है। तो मुख्य रूप से क्या होते हैं जैव उर्वरक या इसके बाद बायोगैस का नामांकित चित्र और जैव पीड़कनाशी क्या है तथा जैव शाकनाशी एवं जैव कीटनाशी को भी समझाना है। अब चूंकि पीड़कनाशी मुख्य रूप से दो ही प्रकार के होते हैं, जैव शाकनाशी और जैव कीटनाशी, तो आपको पीड़कनाशी को भी समझाना है। अगला क्वेश्चन है कि घरेलू उत्पादों में सूक्ष्म जीवों की भूमिका को समझाइए। तो देखिए घरेलू उत्पादों में जैसा कि हमने आपको कई सारे कराए हैं, हमने योगर्ट बनाने में कराया है, दुग्ध के दूध से पनीर बनाने के निर्माण में भी हमने कराया है, सिरका उद्योगों में हमने कराया है। तो आप वहां पे जाकर के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, घरेलू उत्पादों में कई सारे सूक्ष्म जीवों का महत्व है। तो वहां पे आपको जैसे पनीर बनाने के लिए आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि पनीर क्या होता है, इसको किस प्रकार से तैयार किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक क्या होते हैं, इनके प्रमुख स्रोत बताने हैं यानी सोर्सेस बताना है तथा साथ ही साथ कुछ गुण बताने हैं तथा इनकी उपयोगिता लिखनी है। तो इस प्रकार दोस्तों चैप्टर टेन की इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हल कर लेते हैं तो मुख्य रूप से आपसे जो चैप्टर टेन है इससे कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर से मुश्किल ही है कि कोई आए। और यदि आप इन क्वेश्चनों को कर लेते हैं लगभग लगभग आपसे चैप्टर टेन के सभी क्वेश्चन भी आने लगेंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। इसी प्रकार आपको पूरे के पूरे आपको चैप्टर टेन तक के इसके पहले के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आप चैनल पे प्रोवाइड कराए जा चुके हैं। आप यदि नहीं देखें तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, वहां आपको चैप्टर बाय चैप्टर अभी टेन तक के अपलोड किए जा चुके हैं, तो वहां भी आप जाकर के देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।